सरदार सरोवर बांध को लेकर दो बीजेपी शासित राज्यों में एक बार फिर विवाद बढ़ गया है। बिजली उत्पादन को लेकर एमपी और गुजरात सरकार में तकरार बढ़ गई है। मध्य प्रदेश ने गुजरात से 904 करोड़ रुपए मांगे हैं। आखिर क्या है पूरा मामला, इस रिपोर्ट में देखिए। सरदार सरोवर बांध को लेकर एक बार फिर विवाद बढ़ गया है। सरदार सरोवर बिजली प्रोजेक्ट को लेकर मध्य प्रदेश और गुजरात सरकार के बीच टकराव की स्थिति पैदा हो गई है, जिसे लेकर एमपी की शिवराज सरकार ने गुजरात पर 904 करोड़ रुपए का दावा किया है। दूसरी तरफ गुजरात की विजय रूपाणी सरकार ने एमपी सरकार के दावों को सिरे से खारिज कर दिया है। रूपाणी सरकार ने शिवराज सरकार पर ही इसे लेकर आरोप लगाते हुए कहा कि इंदिरा सागर बांध के पानी रोकने के कारण बिजली पैदा नहीं हुई। आपको बता दें कि इंदिरा सागर बांध एशिया की सबसे प्रतिष्ठित जल विद्युत परियोजना है। इस बहुउद्देशीय बांध को नर्मदा नदी के ऊपर बनाया गया है, जो खंडवा के नर्मदा नगर में बहती है। इस बांध की नींव का पत्थर 23 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने रखा था। गुजरात ने कहा कि एमपी सरकार के पानी रोकने के कारण उन्हें 10 मिलियन यूनिट का नुकसान हुआ है। इसके एवज में गुजरात ने एमपी से 5 करोड़ रुपए का क्लेम मांगा है। आपको बता दें कि सरदार सरोवर परियोजना में रिवर बेड पावर हाउस 1200 मेगावाट और कैनाल हेड पावर हाउस 250 मेगावाट नामक दो पावर हाउस शामिल हैं। इस परियोजना में गुजरात को सत्तावन फीसदी तो महाराष्ट्र को सत्ताईस फीसदी और एमपी को सोलह फीसदी बिजली साझा की जाती है। गुजरात की मांग है कि जब तक पानी पूर्ण जलाशय स्तर तक नहीं पहुंचता तब तक बिजली का उत्पादन नहीं शुरू किया जाएगा, क्योंकि गुजरात के लिए बिजली से ज्यादा पेयजल और सिंचाई प्राथमिकता है।